हेलो गाइस आज हम पार्ट 3 ऑफ न्यूट्रोन अक्टिवेशन अनलिसिज में पढ़ेंगे प्रोसीजर ऑफ न्यूट्रोन अक्टिवेशन अनलिसिज इसको जानने से पहले इसका इंट्रोडक्शन, प्रिंसिपल और कुछ कंसेप्ट्स हैं उनको जानना बहुत जरूरी है उस पे भी मैंने वीडियो बनाई है, part 1 और part 2 of neutron activation analysis, link description पे है, या आप i-card पे जाके भी check out कर सकते हैं वो वीडियो, तो आज हम शुरू करेंगे यार procedure of neutron activation analysis, neutron activation analysis के procedure की अगर मैं simple सी बात कर लो, तो पहले यार हमें ये पता होना चाहिए कि sampling किस-किस चीज की अपन कर सकते हैं, sampling किस-किस चीज की अपन कर सकते हैं, पहला अपने पास आ जाता है यार, solids की कर सकते हैं, दूसरा अपने पास आ जाता है यार, liquids की कर सकते हैं, liquids की कर सकते हैं, कोई दिक्कदाली बात नहीं है, थर्ड आ जाता है हमारे पास gases की कर सकते हैं, gases की कर सकते हैं, fourth हमारे पास suspensions, अ के हम sampling कर सकते हैं यह बात समझ मानी चाहिए इसके साथ साथ वो बोलता है कि यह जो neutron activation analysis है वो हमारे पास neutron bombardment पर based है और neutron bombardment जो होती है वो हम बोल सकते हैं कि यह इतनी strong होती है कि they will penetrate the sample और हमारे पास bulk analysis आती है किसी चीज कि अगर हम element की analysis करना चाहते है तो bulk analysis है क्यों है because neutron है देकिन penetrate उनकी penetrating power बहुत अच्छे होती है तो they can penetrate the elements यह बात ध्यान रखेंगे कि sample है sample यह यह है और neutron activation analysis can provide the bulk analysis why reason क्या है क्योंकि neutron activation analysis है वो हमारे पास क्या कर रहा है ज्यादा से ज्यादा penetrate कर रहा है because their penetrating power is high यह बात समझ में आती है sampling समझ में आती है आगे हम यहाँ पर बात कर लेते हैं कि what are the procedures में steps कौन-कौन से होते हैं steps कौन-कौन से होते हैं यह तो sampling हो गई अगर हम बात कर लेते हैं first होता है यार pre-irradiation irradiation sample treatment sample treatment नाम से बादा चल रहा है भाई irradiation से पहले sample की treatment करना irradiation से पहले sample की treatment करना यह बात ध्यान रख नहीं भाई sample की treatment करना अब ऐसा नहीं कि एकदम ही तोड फोर दिया sample को कुछ treatment कर रहे हैं simple क्या कर रहे हैं यार इसको हम क्या कर रहे हैं cleaning कर रहे हैं sample की cleaning कर रहे हैं and then उसकी drying कर रहे हैं इतनी बात clear होनी चीए, कि sample treatment में जो हमारे पस sample आया है, उसकी cleaning कर रहे हैं और उसकी drying कर रहे हैं, इतनी बात clear होनी चीए, sample treatment में, कि भाई कुछ interference ना आए, कुछ अगर अल्दो की चीज़ उस sample पर है, तो उसकी कोई interference ना आए हमारे neutron activation analysis करते हैं, time उस sample की, तो हम simple के आगरते ह sample treatment कर लेते हैं, जिसमें हम अपन cleaning कर रहे हैं, उसके बाद the drying कर रहे हैं, this will be the first procedure, उसके बाद अपन क्या करेंगे, उसके बाद अपन करेंगे, इसको, इस sample को ऐसी जगे पर रखेंगे, जहां पर हमारे पास neutron का source है, ताकि neutron का flux है, वो इस sample पर पड़े है, that is, the second procedure is the irradiation of the sample that is, अब उसके हम क्या कर रहे हैं, radiation डाल रहे है, irradiate कर रहे हैं, उस sample को, irradiation with neutrons, with neutrons, sample को irradiate कर रहे हैं, किस से neutron के flux है, यह second procedure हो गया है, हमारे पास, irradiate कर रहे है, sample cleaning हो गई, drying हो गई, प्रिपेर हो गया, sample irradiate करने के लिए, second procedure ऐसी याद रखेंगे, कि सैंपल क्लियर हो तो मैंने एक चीज़ बताई थी कि अगर हम बात करें Radio Chemical Neutron Activation Analysis की तो इसी step के बाद तो वो होता है इसी step के बाद होता है तो अगर हमारे पास requirement है Radio Chemical Neutron Activation Analysis करने की तो इस step के बाद हम क्या कर सकते हैं R, N, A, A भी कर सकते हैं यह optional है अगर आपको करना है तो करें जिन elements के लिए लगाना है लगाएं बट अगर नहीं लगाना तो हम instrumental भी कर सकते हैं instrumental भी कर सकते हैं इतनी बात clear होने चाहिए instrumental भी कर सकते हैं इतनी बात clear होने चाहिए ध्यान से देखेंगे अब अगर हमने और न ए लगा दिया तो ठीक अगर हम बात करते हैं irradiation के बाद irradiation के बात क्या होगा हो एक्साइट हो जाएगा excited होने के बाद हम बोल चकते हैं क्या वह गामरेज दे दी prompt गामरेज दे दी prompt गामरेज देदी तो भाई उसकी हम डिटेक्शन कर सकते हैं उसकी detection करनी है, तो हम बोल चकते हैं, irradiation के बाद ही हम कर सकते हैं, PG-NAA perform कर सकते हैं, that is prompt gamma rays neutron activation analysis को perform कर सकते हैं, अगर आपको यहाँ पे radio chemical NAA perform करनी है, यह chemical modifications लानी है, तब भी हम यहाँ पे perform कर सकते हैं, उसके बाद क्या होगा, अगर हम बात करते हैं कि यह जब उसने gamma rays दे तो वो radioisotope बन गया, radioactive isotope बन गया, अब radioactive isotope बन गया, तो उसका decay period होता है, that is हम बोल सकते हैं, analyzing of radioactive isotope, analyzing of radioactive isotope, समझेंगे, radioactive isotope का analyzing, that is हम बोल सकते हैं, कि जब हमार पास radioactive isotope बना, उसका कुछ एक certain half life होगा, decay period होगा, अब वो decay जब होगा, तो हम बोल सकते हैं कि यार, gamma rays produce करेगा, हम gamma rays ही detect करते हैं, ज़्यादा तर तो gamma rays जो detect होती हैं, वो हम बोल सकते हैं, gamma rays spectrometry के थ्रू होती है, और कुछ certain peaks मिलती हैं जिससे हम बोल सकते हैं कि यार क्या बोल सकते हैं concentration भी पता लगा सकते हैं और qualitative analysis भी कर सकते हैं तो इस वाले process में हम क्या करने basically कि जो हमारे पास radioactive isotope बना है उसमें हम simple तरीके से क्या कर रहे हैं उसकी gamma rays की production detect कर रहे हैं with the help of gamma rays spectrometry, spectrometer और उससे हम पता लगा रहे हैं कि एक particular sample में किस किस तरीके का element that is a qualitative analysis और कितना कितना that element is present that is a quantitative analysis इतनी बात clear